नमस्कार स्वागते आपका दैंगल पर आपके साथ नीलम पैन्यूली चलिए नजर दालते हैं इस वक्त की तमाम बड़ी खबरों पर पाकिस्तान के पूर सेन्यत आनशा परवेज मुशरफ को लाहो थाइकोंट से जड़का ख़जा के खिलाफ अरजी वापस लोटाई मन की बात में पियमोदी बोले हमारे यूवा अराजक्ता के खिलाफ इनसे देश को बहुत उम्मीद सियार पी अफ के कारकरम में बोले अमिच्शा आप देश की सुरक्षा कीजिए परिवार की सुरक्षा हम करेंगे हेमन सोरेन बने जारखन के ग्यारवे मुख्यमंत्री शपत ग्रहन में राहुल मम्ता समेथ कई विपक्षी नेता हुए शामी पाकिस्तान के पूर्व सैन्यतानशा परवेज मुस्सरफ के मुस्किलें बढ़ गई है लाहर उच्च न्यायाले ने उनके उस आवेदन को लाटा दिया है जिसमें उन्होंने देश द्रोव के मामले में एक विशेस अदालत द्वारा सुनाई गई मौत की सजा को चुनाती दी थी लाहोर उच न्यायाले के रजिस्ट्रार कार्याले ने शीत कालिन अवकाश के चलते पूर्ण पीट की उपलब्धता ना होने का हवाला देते हुए याजिका को लोटा दिया वकील अजहर सिद्धिकी के जर्ये शुक्रुवार को दायर इस याजिका में पाकिस्तान की संगीय सरकार और अन्य को प्रतिवादी बनाए गया था 86 पन्नों की याजिका में मुशरफ ने खुद को सुनाई गई मौत की सजा को निरस्त कराने के लिए अधालत की पूर्ण पीट के गठन की मांग की थी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने नागरिक्ता कानून को लेकर हुई हिंसा पर चिंता जाहिर की है इस साल की आखरी मन की बात को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि हमारे देश के युवा अराजक्ता के खिलाफ है इनसे देश को बहुत उम्मीद है हम सब अनुभव करते हैं कि यह पीडी बहुत प्रतिभाशाली है यह सोशल मीडिया का युग है लोग सिस्टम को फॉला भी करते हैं और अगर सिस्टम सही काम ना करे तो बेचेन भी होते हैं और सवाल भी करते हैं हमारे देश के युवाओं को अराजकता के प्रती नफरत है वे भिर्भाव को पसंद नहीं करते पियमोदी ने कहा कि 2019 की विदाई के पल हमारे सामने है अब हम ना सिर्फ एक नए साल में परवेश करेंगे बलकि नए दशक में परवेश करेंगे इसमें देश के विकास को गत सिर्ता के प्रती देश के युवा के मन में चिर्ड है पिछले दिनों CAA को लेकर हुए हिंसक प्रदर्शनों में छात्रों का जिक्र आने के बाद पियम का या संबोधन उस संदर्व में देखा जा रहा है दिली में ग्रह मंत्री अमिशा ने CRPF के मुख्याले का शिला न्य CRPF दुनिया का सबसे बड़ा शसत्र बल तो है ही साथ ही दुनिया का सबसे बहादूर शसत्र बल भी है इसके इतिहास को खंगाले तो इसकी कई गाथाईं बताए जा सकती है 21 अक्टूबर 1969 को CRPF के सिर्फ 10 जाबाजों ने आटोमेटिक हतियारों से लैस चीन की टुकडी का सामना किया और अपनी आहुती थी इसी लिए 21 अक्टूबर को पुलिस इसमरिती दिवस के रूप में मनाया जाता है जारखंड मुक्ती मोर्चा के नेता हेमत सोरे ने जारखंड के ग्यारवे मुख्यमंत्री के रूप में शपत ले ली है मंत्री मंडल के सहयोगी के रूप में कॉंग्रेस के दो और रास्ट्य जंता दल के एक विधायक ने भी शपत ली इस कारक्रम में राहुल गांधी पशिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनार जी, शतिसगड के मुख्यमंत्री, भुपेश बगहेल, राजस्थान के मुख्यमंत्री, अशो गहलोत, कॉंग्रेस नेता, आरपियन सिंग, डियम के प्रमुक्रिस्टॉलिन, आरजेडी नेता, तेजस्वी, यादव, समेथ के नेता, आलमगीर आलम ने भी मंत्री पत की शपत ली, साथ ही आरजेडी के विधायक सत्यनन भोक्ता ने भी मंत्री पत की शपत ली मायवती ने ट्वीट कर कहा है कि बस्पा अलुशासित पार्टी है वाई से तोड़ने पर पार्टी के संसदों और विधायकों आदी के विरुद्ध भी तुरंत कारवाई की जाती है इसक्रम में मध्यप्रदेश में पतेरिया से बस्पा विधायक रमाबाई परिहार द्वारा नागरिक्ता शंचोदन कानून का समर्थन करने पर उनको पार्टी से निलंबित कर दिया है उन पर पार्टी कारक्रम में भाग लेने पर भी रोक लगा दी गई है बताने की रमाबाई ने नागरिक्ता शंचोदन कानून का समर्थन किया था पार्टी ने उनके किसी भी कारक्रम में शामिल होने पर भी रोक लगा दी है मध्यप्रदेश में कमलनाथ को सरकार बचाने के लिए बस्पा विधायकों के समर्थन की जरूरत है ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि वे जल्द ही कॉंग्रेस में शामिल हो सकती है महरास्ट के पूर मुख्यमंत्री देवेंदर फड़नवीस की पत्नी अमरिता फड़नवीस ने महरास्ट सरकार पर संकशा है उन्होंने कहा कि खराब नेता पाना महरास्ट की गलती नहीं है लेकिन उसके साथ बने रहना गलती है बता दें की कुछ दिनों पहले भी सिफसेना के साथ ट्विटर पर अमुख्यमंत्री देवेंदर फड़नवीस ने हिंदित्व विचारक विनायक दामोदर सावरकर को लेकर कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी की टिपने की निंदा की थी इस ट्विट का जवाब देते हुए अमुख्यमंत्री को निशाने पड़ लिया था इसके एक सब्तह बात अमुख्यमंत्री की या टिपनी आई है उन्होंने कहा कि खराब नेता पाना महराष्ट की गलती नहीं है लेकिन उसके साथ बने रहना महराष्ट की गलती है जागो बयान को पूरी तरह गलत समझा गया अक्तर ने कहा कि उनके बयान की पूर्व लेग इस्पिनर को उनके हिंदु धर्म से संबंद रखने के चलते कई लोग उन्हें टीम में नहीं देखना चाहते थे को पूरी तरह गलत समझा गया उन्होंने कहा कि धार्मी का धार पर किसी के साथ भेदभाव करना उनकी टीम का कल्चर नहीं है अक्तर ने आरोप लगाया था कि टीम में कई ऐसे लोग थे जो कनेरिया को पाकिस्तानी टीम में नहीं देखना शाते थे चूंकि वहाँ हिंदु धर्म को मानने वाले हैं इसके बाद कनेरिया ने भी कहा था कि कुछ खिलाडी थे जो उन्हें टार्गेट करते थे लेकिन उन पर धर्म परिवर्तन का दबाव कभी नहीं बनाया गया आज के लिए वस इतना ही बने रहे हमारी साथ दा एंगल पर नमस्कार